अबे यार सुबा हो गई क्या यार चीडियों की चाहने की अवाज आ रही है मेरे को तो लगता है सुबा ही हो गई है सिंचान अबे ओ सिंचान अबे सिंचान बोल क्यों नहीं रहा यार जाना थोड़ी है आज गनेस विसरजन तेरे को पता नहीं है क्या चल वरना तेरे को छोड़के चला जाओंगा यार जाँ है ऐस तो है चलो चलो अबया फुटबॉल खेरेका क्या तो यहां पर फुटबॉल कौन लाख के रख देता है यह देखो भाई शोते यह लेकर सोता है क्या आज यार हाल जी वर बोल रहा है चल भाई आज काम करना है तूधर किदर देख रहाए आज भाई नहाने सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ क्या होने वाला है आज भाई सब मैंने भाई पिछली वरवरा एपिसोड में क्या किया था और यह रहा हमारा भाई पंडाल यह देखो भाई भाई यह सटर का यह होता है मैं जैसे दूर जाओंगा नो तो भाई वह सटर बंद हो जाएगा और गनपति पप्पा एकदम सुरक्षित रहेंगे रात के लिए तो भाई अभी हम लोगों को भाई यह देखो डेकोरेशन वगरा किया था पिछली वारवला एपिसोड में है न सिंचन अब चॉब भी आगया क्या बात है ओर और फ्रैंकलिन कर रहा है तो अरे को अब भागए आँ से भाई पता नी गयज़र अरे फ्रैंक की विये मेरे को क्यों गिरा रहे हो अब यह तेरो को नहीं गिरा रहा था वैसे यह देख सकतो गनेस उत्स और यहाँ पे हम क्पार्ज करते हैं इसको विसर्जन के लिए मैंने वाली जो दीख रहे हैं इसंको पहले किनारे करना पड़े यह कड़ी यह थे बहुत है आरे देखता जाए यह यारले यह मैं बैट क्यों ना रहा हूं क्या एरे हां यार मैं तो आपसे दो गंटे पहले ही उठाता आप सो रहे थे तो मैं भी सो गया अबे यार चलो कहो भाई साब क्या ठंडा ठंडा पानी नजर आ रहा है लग रहा है काफी ठंडा है ज्यादा देर तक मैं नहां नहीं पाऊंगा इसलिए बाहर निकल जाता हूं सिंचन और देर तक नहां अब नहीं आप बहुत ही ज्यादा ठंडा पानी था इसलिए मैं ज्यादा देर तक नहां नहीं सकता अरे यार चलो कोई बात नहीं अब चलते हैं अब कहां पर चलेगा यार पहले कपड़े पहलने उसके बाद विसर्जन करने अब हाँ यार विसर लगती है ना अवारी लगती है चलो गईज इसको डन कर दिया आजा चलते हैं अब गनपती बापा को विसर्जित करने भाई समंदर के किनारे अब नदी काहां पर है इधर समंदर का पानी बढ़िया रहता है नदी के पानी में वाई केमिकल मिला के गंदा कर देते हैं ये पाइस बाप्पा को हम लोग इस ने ले लोग ले के आया तहें न सिन्चनमिर को याद है आरे नहीं पर also कार पहार कर पीछे ले के आया थे लें की पाइसे कार पे लेनी जाएंगे यह वाली ब्हुर्स आप तो यहां पर बैठा देंगे और मैं और तू इधर बैठ जाएंगे और बड़िया तरीके से सब हो जाएगा है ना एरे हां फ्रेंकी विया चल रुखजा भाई तू बैठ ना मतभी यार रुखजा भाई पहले बपा को अराम से इधर आराम से पहले ऐसे लगा देते हैं इस पाले कि इसके पीछे ना सिंचन अरे हां पीछे ही चल सिंचन तू भी बैठ गया और बपा को भी मैंने बैठा दिया बाहर निकालू अब अब रुखजा भाई बाहर भी निकालना है ना तो उदर से रास्ता समझ नहीं आ रहा है हमारे बपा को मैंने कुछ इस तरह से लेंगे तो चलो गाइज गनपती बपा को हम लोग विसरजित करने के लिए फिलाल यहां से ले जा रहे हैं काफी अच्छा लग रहा है ना सिंचन अरे नहीं यार मेरे को बुरा लग रहा है अब तेरो को बुरा क्यों लग रहा है अरे यार बपा हम लोगों को छोड़के जा रहे हैं अगली पार तो दुबार आएंगे इना ऐसा थोड़ी है अगली बार वाई अभी दसारा मनाएंगे भूल गया क्या अरे हम यर मैं तो बहुत इब बड़िया बहुत ह्यprises अब यहां दसहरा में काफी जब जाधा खतरनाक वाला जीन करेंगे के पहुत जादा मज़ा म१ुत हैं चीषिंप रहे हैं गनपति नगताय। और अगर आप लोगों ने जब जब इस इंगनपति पपा को लेके आये थे अपने सोसाइटी में सोसाइटी में तो भाईसा वहाली वीडियो अगर आप लोगों नहीं देखी तो देख लेना है न अब और गाइस अभी तक आपने हमां को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कि तो चलो फिलाल अभी हम लोग पहुशने ही वाले हैं समुदर के किनारे वैसे सिंचन बपा को लेको सिप मैं जाओंगा तू मत आ जाना अरे यार नहीं नहीं मैं भी आओंगा अबै नहीं तू छोटा बच्चा बीच बीच में जाएगा फंसवस जाएगा और डूबोब ज इंडिकेटर दिया मोड लेते भाई अभी मैं इसको बताता अगर मैं गनपती बपा को अभी लेके नहीं जाता तो भाई अचानक से मोड दिया देख रहा है न एरे हाँ छोड़ो छोड़ो ऐसा वैसा होते रहता है अब हैर चलो बचलते हैं बपा को लेके विसर्जित करने अब है सिंचन यार पता नहीं यह रास्ता क्यों ऐसा है भाई देख रहा है अरे यार अपनी गड़ी ही छोटी है ना इसलिए ऐसा होता है अब है यह वाली काफी छोटी है तो चलो गाई जा इसको लेके हम लोग जा रहे हैं बपा का विसर्जन करने और भाई सब यहां से स चलते हैं और भाई यहां पर भीडवार वाला इलाका इदर नहीं करेंगे इदर देख रहे हैं तो इसलिए हम लोग साइड में किनारे एरह थोड़ा और आगे जाओंगे ना तो उदर पानी भी फ्रेस रहती है और भाई गंदावंदा भी नहीं रहता है यहां पर टट्ट सही बात है येर तो बाइ थोड़ा और दूर जाते हैं उधर साइड मैं है ना उधर जा सकते हैं जहां पर कोई बंदा नहीं दिख रहा हूगा ना उधर जाएंगे सिंचन एड़ा, इदर कोई नहीं दिख रहा है अबे रुख जा इदर पत्थर वत्थर है ना तो इदर ओ भाई सिंचन क्या कर रहा हूं मैं भाई देख अबे लेकिन ये कड़ी कितनी अच्छे से जा रही है ना इन सारे रास्तों में भी अरे हां यर बपा का असिरवाद है अबे हां यर बपा का असिरवाद है देख यहां पे दूर दूर तक बंदे नहीं दिख रहे हैं यहां पे लेके चलते हैं तो गाइजर फिलाल अभी मैं यहां पे आज चुका हूँ अभी बपा को भाई साब इस पानी के अंदर ले जाना ह अभी अंदर जाके करना तू अभी आंगा नहीं यह मैंने तिरसे बोला ना तू मत आना तो चलो बाई सब चलते हैं अदर ही रहा पानी काफी ज़ज़ा ठंडा भी है और बाई सब बहुत जदा बाई इदर देखरो कितना ज़ादा नीचे तक पानी है तो चलो भाई बपा को इदर हम लोग छोड़ देते हैं आप ऐसे ये करके और सीधा कर देते हैं मूर्ती को कुछ इस तरह से तो गाइजर बपा को हम लोग ने विसरजित कर दिया और पानी देखो किते मचलिया भी चल रही है इसमें और यह रहे हमारे बपा देख सकते हैं कितने बड़िया तरिके से हम लोगों ने विसरजन किया है चलो भाई काफी ज्यादा पानी ठंडा है ज्यादा देर तक यहां पर हम लोग रूख नहीं सकते और वह देखो सिंचन आया नहीं सही बात है मैंने उसको बोला था यह बात मा पानी गहरा है देख रहा है सिंचन इधर किनारे अरे हां यार बालू भी ज्यादा ऐसा है अब यहां यार तो गाईजर फाइल ने हम लोगों ने विसरजन कर दिया है पपा को और समुंदर के अंदर तो वीडियो आपको पसंद रहा हो तो लाइक कर दोना चैनल पर आपने